हाई इस्ट्रेंट्स आइम उद्या सिंग असिस्टन्ट प्रोफेशर फिजेक्स गौवर्मेंट्ट गल्स कोलेज तारा नगर मेकेनिक्स की लेक्चर सिरीज में एक बार फिर आप बस्वागत हैं बीसी फर्स्ट के लिए ये इस्पेशल हमारा टोपिक लेक्चर सिरीज गोणन गती करते हुए निर्देश तंत्र में द्वी वेमिये रूपान करण क्या पढ़ेंगे आज हम गोणन गती करते हुए निर्देश तंत्र में द्वी वेमिये रूपान करण अथा तू डाइमेंशनल ट्रास्फोर्मेशन इन ए रोटेटिंग फ्रेम और प्रेफरेंस अधा तो यह कोई ऐसा हमारे पास फ्रेम और प्रेफरेंस है जो फ्रेटिंग वशन में है तो उसमें कोडिनेट्रास्फोर्मेशन कैसे होगा यह सिंगल डैमेशन में ना होगी तू डैमेशन में होगा دर्य में रुपानत्रने आप होंगे कॉर्डिनेट ट्रास्फामेशन इसका हम आथ सनतेंट करेंगे इससे पहले मैं आपको याद देला दूँ हम कोर्डिनेट्रास्फामेशन की definition पड़ चुके हैं, उसके type पड़ चुके हैं और एक भी में रूपांतरण के अंतरगत, हम position transformation, velocity transformation और acceleration transformation पड़ चुके हैं. इसी सीरीज में आज two dimensional transformation in a rotating frame of reference आई ये देखते हैं. इसी एक इस्तती द्वारा समझ सकते हैं, हम मानते हैं कि S और R दो निर्देश संतर हैं जिनके X सतांगुल विंदू प्रारम में अर्था T बराबर जीवों पर समपाती हैं. हमारे पास दो frame of reference हैं एक S है और दूसरा R है जिनके X यानि XYZX और मूल विंदू यान ओरिजिन प्रारम में T बराबर जीवों को समपाती हैं. हम साथ साथ इसका figure भी देख लेते हैं ताकि और ज़्यादा अच्छे से समझ में आए. यह बिखे यह हमारा S निर्देश frame है और यह हमारा R निर्देश frame है और हम यह बात रहे हैं कि T बराबर 0 पर यह समपाती थे यानि S R से पूरा ढखा हुआ था S और R बिलकुल समपाती थे तिनों की जो X हैं दोनों की X हैं जो X, Y, Z, X और X, Y, Z, X वो एक ब्रूस रेक उपर समपाती हैं और मुल बिन्दू O और O' को हम कह सकते हैं वो भी दोनों बिलकुल समपाती हैं अच्छा फिर क्या होता है हम क्या देन कर रहे हैं गोर्णन गती करते वे निर्देश तो हमारा जो R frame है वो रोटेट करता है ति बनावर 0 पर तो दोनों समपाती हैं लेकिन फिर क्या होता है लेखें वाना निर्देशांक तंत्र आर नियत कोणिये वे गुमेगा से इस प्रकार से घुनन करता है कि इन दोनों निर्देश तंत्रों को मुल बिन्दू तथा जैडक्स समपाती रते हैं तो R जो रोटेटिंग फ्रेम है वो इस तरह से रोटेट करता है कि इसका जैडक एस और ओरिजन यह हमेशा एस फ्रेम के साथ समपाती रहते हैं और एक्स और वाई एक्स हैं वो एक फिक्स एंगलर वेलोसिटी ओमेगा से खुमते हैं और नन करते हैं किसी छन्ट ती सेकिंड के बाद R ठंतर के एक्स दैस तथा यख से थेटा बराबर Oumagain ट कौन से रुके होंगे किसी ताम ट पे ये थेटा बराबर doisू अबर ओमेगा ट कौन से रुके होंगे क्योंकि omega कोणी वेग है तो t time में कोणे विष्ठापन कितना होज आएगा omega into t तो t time में कितने हों जाएगे omega t इस इस्तती में काण P के निर्देशांग निर्देश तंत S तथा R में क्रम से x, y, z तथा x dash, y dash, j dash तो पिछले कंड की ही भार्ती निर्देशांगों का रूपा अंतर से में गर्ण ग्याद की एज़ा सकता है ये तो हमने दिमाग में चित्र बना लिया और ये figure, original, physical figure हमें दिखा रहा है कि s हमारा static frame है r हमारा rotating frame है जो omega एक fix angular velocity चे घूम रहा है और इस भारती घूम रहा है कि z, x और origin, o विलकुल सबपाती रहते हैं हर टाइम पे तो किसी टाइम टी पर x dash और y dash x का x और y x के साथ जो angle है वो omega 3 होगा, अब हम कोई बिन दूपी लें जिसके रिजांग हमारे static frame में x, y, z हैं और हमारे rotating frame में x dash, y dash, y dash हैं तो पीछे हमने जो coordinate transformation बड़े थी उसकी सहाथा से हम इन दून coordinates में static coordinate x, y, z और rotating coordinate x dash, y, z dash में relation लेक सकते हैं और वो relation कुछ इस तरह होंगी x dash परावर x कोश omega t plus y sin omega t y dash परावर y कोश omega t minus x sin omega t और z dash परावर z होगा क्यूंकि हम यह कह रहे हैं कि z x सलेव संपाती रहती हैं दोनों की गुमाव गोडन गती इस तरह से है कि origin o और z x हमेशा संपाती रहते हैं तो z dash का कोई रूपांतर नहीं होगा और यह z dash z के ब्राबर बना रहेगा और यह हम तोड़ा याद करें x और y के रूपांतर नहीं है तो नियत कौन से सुखेवर रूपांतर नहीं है हमने रूपांतर नहीं देखे थे विल्कुल उसी प्रकार के हैं किसी टाइम टी पर x dash जब निकालेंगे तो x के साथ कोई संपाती प्लस y के साथ साइन वेगा टी और y dash x जब निकालेंगे तो y के साथ कोई साथ मेंगा टी और x के साथ साइन है मेंगा टी विद नेगितिव साइन तो यह हमारे रूपांतर समीकर्ण हुए को लिक्रतिस में होने नहीं चाहिए यह विगर भी समझने में कोई समस्था नहीं होनी चाहिए यह हमने s निकाल में बिंदू के रिषांग ले रखे है x, y, z और यह दूरी x है जो x कोर्डिनेट के बराबर है और यह वाली दूरी y है जो y कोर्डिनेट के बराबर है इस y, x पर o से ले गए हां तक इसको मापते हैं सारी दूरियां हम horizon से ही मापते हैं जैड जो है उसको हम इस two dimensional frame में जैड को दिखा नहीं रहे हैं जैड को के बल हम यह इंडिकेट कर रहे हैं और हम जानते हैं कि यह two dimension में के बले इसी तरह हम दिखा सकते हैं कि यह three dimension होता तो यह हमारे की और निकलता हुआ होता हम लेते कई बार हम अंदर की तरह में लेते हैं यह हम सारी बात है पड़ चुके हैं मेरेश तंतर काडिशियन कोडिनेट सिस्टम में दो प्रकार के कोडिनेट सिस्टम हमने पड़े थे clockwise और anti-clockwise तो यह दोनों figure में कोड़े जानी नहीं है यह जो कोडिनेट x-y-z- यह इस रोटेटिंग frame में position दिखा रहे हैं किसी time deeper x-y-z- और हमने इन तोन जो कोडिनेट्स है static frame में और rotating frame में इनमें संब्ध इस वरगार से लिखा है और इसको हमने पीचे पढ़ा भी है को यह हमें ज्याद है कि x-s और x में यह वाला संब्ध होगा और x-s और y में यह वाला संब्ध होगा z-s और z समान रहेंगे तो कि z जो x है वो गुनन नहीं कर रही है और दोनों frame में एक दों संपाती है same direction में रहती है अब देखते हैं आगे तो उपर दियेगे रुपान पर समीकर्ण समय पर आश्रित करता समय आश्रित समीकर्ण क्यों है क्योंकि इन सब में t आ रहा है theta आ रहा है तो time पर आश्रित है time dependent है क्योंकि चैसरी ही time change होगा time आगे बढ़ाएगा time evolution होगा तो theta बढ़ जाएगा theta बढ़ जाएगा तो हमारी समीकर्ण भी change हो जाएगे value change हो जाएगे cos theta sin theta की मान change हो जाएगे तो यह जो रुपानतर समीकर्ण है यह आश्रित समय आश्रित time dependent है क्योंकि गोना दपी करके बेंदे देजनतर में एक्सों की दिशा वह एकाई सरिष्ण के मान जो हैं वह समय पर ने बग करते हैं तो समय आश्रित इसके यह हैं क्योंकि time के साथ कौने विस्तापन change होगा कौने विस्तापन change होने से अक्सों की direction change होगी और अक्सों की direction change होने से अक्सों की दिशा में जोई कांक सरिष्ण है उनके मान change होगे वह time dependent होगे यह जो coordinate transformation equation है यह time dependent coordinate transformation equation है इस परकार यह जरूरी हो जाता है कि बेग बत्वाण के लिए रुपांतर समय ग्यार करते समय इस परकार के दरुड़ता को नियाल में रखाश है तो इसमें यह position transformation equation हमने ज्याद की है two dimension में जब हम velocity और acceleration transformation equation निकालेंगे तो इसी से ही निकालेंगे position का एक बार time derivative करें तो हमे velocity मिलती है और velocity का एक और बार time differentiate करें time के respect में तो हमें acceleration मिलता है हम चाहें तो position को भी दो वार time के respect में derivative इसका ले सकते है acceleration के लिए लेकिन जो कि position time dependent है coordinate time के depend कर रहे है तो वे गुर्षवार्ण के रुपांतर समतार्ण भी time dependent हों इसने बता ब्रहान में बखा जाने चाहिए और रेंड़ पांतरों के आपेक्स के भूना नतीए relative rotational motion नाम के आए में हम आगे करेंगे दुबारा इनको detail में हम बढ़ेंगे हमने प्रारंबिक जानकरी यह ले ली है हमने यह देख लिया है कि कि परदार rotating frame में जो हमारे coordinates से हैं जो positions से हैं हमारे object की हमारे transformation time development है तो velocity और acceleration इन दोनों के transformation equation है वो भी time development होते हैं के बाद हमने यहां समझे THANKS नहीं बाद